Hello friends, NEET 2014 Newton laws of motion and friction के इस क्वेश्चन का पहला हिंट वीडियो आप देख चुके हैं, जिसमें मैंने आपको बताया था कि आपके लिए यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट इस क्वेश्चन में एफबीडी बनाना है। अब अगर एफबीडी बनाने के बाद क्वेश्चन हमसे सॉल्व नहीं हुआ है तो ही हम दूसरा हिंट वीडियो देख रहे हैं और आप जानना चाहते हैं कि अब इस क्वेश्चन में क्या Funda लगेगा, तो Funda सिंपल है। इस क्वेश्चन में आपको लगाना है Newton laws of Newton second law of motion, और वो कैसे लगाएंगे तो आपको यहाँ क्वेश्चन में कहा गया है कि m1 का जो acceleration है वो डाउनवर्ड ए है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे लिखते हैं कि let downward acceleration of m1 is a। हमने माना कि m1 का जो acceleration है वो a है। तो हम जानते हैं कंस्ट्रेन मोशन से, कौन सा motion, string constraint. String constraint के बारे में अगर आप जानते हैं तो वेल एंड गुड, अगर नहीं जानते तो इससे रिलेटेड जो वीडियो अपलोड है मेरा, प्लीज़ उसको चेक करिए और सीखिए। तो स्ट्रिंग कंस्ट्रेन जब हम लगाएंगे तो हमारे m1 का acceleration, m2 का acceleration और m3 का acceleration, तीनों का acceleration क्या आएगा, सेम आएगा। तो Funda हमें क्या लगाना है, तीनों का acceleration सेम लेते हुए न्यूटन सेकेंड लॉ को यहाँ पे अप्लाई करना है। इसके बाद if you are able to do that question तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर फिर भी नहीं बनता है तो आप मेरा अगला अपलोड देखिए, बट हिंट देखते जाइए और हिंट से ही क्वेश्चन को करने की प्रैक्टिस करिए, क्योंकि मेरे इस चैनल का और इस इन वीडियोस का केवल यही यूज़ है कि मैं ये चाहता हूँ कि आप फुल सोल्यूशन देखना बंद करके केवल हिंट वीडियोस से क्वेश्चन को सॉल्व करना सीखें, ताकि धीरे-धीरे आपको किसी भी हेल्प की ज़रूरत पड़ना बंद हो जाए और आपके concept खुद ही इतने स्ट्रांग हो जाए। अगर आपको ये हिंट पसंद आया है तो please like, share and subscribe my channel और BELL icon दबाना ना भूलें, ताकि आपको मेरा नेक्स्ट अपलोड और ऐसे सभी अपलोड्स टाइमली मिलते रहें। इसके अलावा टेक्स्ट सोल्यूशन की इन्फॉर्मेशन अगर आपको चाहिए वो आप मुझे questionnahibanta.blogspot.com पे ले सकते हैं। अगर आपको मुझे कांटेक्ट करना है तो उसकी इन्फॉर्मेशन भी मैंने यहाँ डाली हुई है। अदर कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन भी मेरे डिस्क्रिप्शन में है।